हलो फ्रेंट स्वागत है अब सभी आपके अपने योडियो चैनल टेक्निकल इंडिया स्म्मक में आज किस वीडियो में हम बात करेंगे एक ट्यू यानि कि डॉक्टर ईपीज अबदुलकलाम टेक्निकल युनिवरसिटी लखना उत्रपरदेश के बारे में एक ट्यू से सम्मंदित सभी चातरों के लिए बहुती जादा महतपूर्ण सुचना है तो वीडियो में नतलग बने रहिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग उसे एक छोटी सी र्क्वेस्ट है अगर आप लोग की चैनल पे न्यू है तो इस रड़ आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लिए उससे फैदा ही होगा एक्स टाइम जब भी हम वीडियोस अप्लोड करेंगे तो आपको इंफर्मेशन मिलीगी सबसे पहले तो फ्रेंड साली आज की वीडियोस स्टार्ट करते हैं आज किस वीडियो में हम उसी नॉटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे पिलस आपको बताएंगे जो आपका रिजल्ट है और सेमिस्टर का वो कब तक आ जाएगा तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम राउजर ओपिन करना है और वहाँ पर आपको सर्च करना है सरकारी जॉब फाइंड इसका लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन देंगे आपको आपको सरकारी जॉब फाइंड नीचे आना है जैसी आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप लोग कुछ इस तरह का इंटरफेस देख सकते हैं प्लस आप लोग यहाँ से अपना एकेट्यू का रिजल्ट भी देख सकेंगे जब आपका रिजल्ट डिकलियर हो जाएगा तो फ्रेंड सली आप चलते हैं निउस की तरफ यानि कि ओफिशल नोटिफिकेशन आपको बताते हैं कि क्या नोटिफिकेशन है उसके बाद हम बात करेंगे कि जो आपका रिजल्ट है और समिस्टर का वो कब तक डिकलियर हो जाएगा सो गाईज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह ओफिशल नोटिफिकेशन एकेट्यू की तरफ से जारी किया गया था पाँच एपरिल 2021 को शाम में ठीक है यहाँ पर आप लोग विशे पर सकते हैं इसतर 2020 के विश्यम समिस्टर के सनातक प्रासनातक पाट्टे करमों के प्रैक्टिकल एंफ शेशनल नंकों की हाड कोफी विश्विद्य अली में जमा कराए जाने के सम्मण में जियां दोस्तों यानि जआप की हाड कोफी है विशर्ण समिस्टर की सेशन 2020 की वो युश्यम समिस्टर की सनातक प्रासनातक पाट्टे करमों के प्रैक्टिकल सेशनल अलंकों की हार्ड कॉपी स्पाइरल बाइंड तथा उक परिच्छाओं की गौपणिये सामागिरी एमसके निटा की पेंड ड्राइफ को स्पीट पोस्ट भारती डागरिबाग के माध्यम से दिनाग 15 एप्रिल 2021 तक जमाय कराय जाने हे तू तिति विस्तारित कर दी गई है जी आँ दोस्तों यानि की जो डेट है वो आपकी 15 एप्रिल 2021 तक बढ़ा दी गई है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्रोफेसर राजीव कुमार जो के परिच्छन यंतरक हैं उनके सिंगनेचर अब बात आती है कि EKTU का जो रिजल्ट है वो कब तक डिकलियर हो जाएगा और अगर EKTU से सम्मंदित किसी भी प्रकार की कोई भी अपडेट आती है तो हम आपको वीडियो के माद्यम से अपडेट कर देंगे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो दबादिये तो फ्रेंडस आज किस वीडियो में इतना ही और अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रूर कर दियेगा चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो दबादियेगा थैंक्यू फ्रेंडस आवा नाइस डे